सऊदी अरामको से चौबीस हजार करोड़ रुपए के ऑर्डर मिलने की उम्मीद, इस इंफ्रा शेयर में आई जोरदार तेजी। क्या है आपके पास larsen and toubro 1000 से 2500 करोड़ रुपए तक के प्रोजेक्ट को महत्वपूर्ण ऑर्डर के रूप में क्लासीफाई करती है, जबकि 2500 से 5000 करोड़ रुपए तक के प्रोजेक्ट को बड़े ऑर्डर के रूप में क्लासीफाई करती है। इस मीडिया रिपोर्ट को मुताबिक एल एंड टी परियोजना के लिए एक गैस प्रोसेसिंग प्लांट लगाएगी और इस प्रोजेक्ट के लिए मेन प्रोसेसिंग यूनिटें डेवलप करेगी। हालांकि कंपनी ने अभी तक सीएनबीसी टीवी 18 के सवालों का जवाब नहीं दिया है। 7 सितंबर को इंट्राडे में larsen and toubro, larsen toubro के शेयर लगभग एक फीसदी की तेजी के साथ कारोबार कर रहे हैं। सीएनबीसी टीवी 18 ने 7 सितंबर को बताया है कि भारतीय इंफ्रा सेक्टर की दिग्गज कंपनी एल्को सऊदी अरामको, सऊदी अरामको के Jafurah un unconventional project, Jafurah unconventional onshore gas development project के लिए 2.9 बिलियन डॉलर, बिलियन डॉलर का ऑर्डर मिलने की संभावना है। इस रिपोर्ट के बाद larsen and toubro में जोरदार तेजी आई है। सऊदी अरामको ईस्टर्न प्रोविंस में 110 अरब डॉलर की जाफुराह गैस परियोजना पर काम कर रहा है। सीएनबीसी टीवी 18 की एक रिपोर्ट में कहा गया है कि एल टी 2.9 बिलियन डॉलर के लिए अरामको पसंदीदा कॉन्ट्रैक्टर है। बता दें कि कंपनी 1000 से 2500 करोड़ रुपए तक के प्रोजेक्ट को महत्वपूर्ण ऑर्डर के रूप में क्लासीफाई करती है, जबकि 2500 से 5000 करोड़ रुपए तक के प्रोजेक्ट को बड़े ऑर्डर के रूप में क्लासीफाई करती है। इस मीडिया रिपोर्ट को मुताबिक एल एंड टी परियोजना के लिए एक गैस प्रोसेसिंग प्लांट लगाएगी और इस प्रोजेक्ट के लिए मेन प्रोसेसिंग यूनिटें डेवलप करेगी। हालांकि कंपनी ने अभी तक सीएनबीसी टीवी 18 के सवालों का जवाब नहीं दिया है। वित्त वर्ष 2023 के अंत तक कंपनी के पास थे तीन नौ नौ पाँच दो छह करोड़ रुपए के ऑर्डर। इसके अलावा एल एंड टी ने हाल ही में सऊदी अरामको के Safaniya gas field, Saudi Aramco Safaniya gas field के लिए भी 10 बिलियन डॉलर के एक और पैकेज के लिए भी बोलियां पेश की हैं। इसके अलावा अगस्त में कंपनी को पेरडमैन केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स के 2.3 एमएमटीपीए यूरिया प्लांट के लिए ऑस्ट्रेलिया स्थित साइपेम एंड क्लॉ जेवी से एक बड़ा ऑर्डर मिला था। larsen and toubro के पावर, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन वर्टिकल को भी पिछले महीने मिडिल ईस्ट नए ऑर्डर मिले थे। वित्त वर्ष 2023 के अंत में कंपनी के पास तीन नौ नौ पाँच दो छह करोड़ रुपए के ऑर्डर थे। इस अवधि में कंपनी के ऑर्डर बुक सालाना आधार पर 12% की बढ़त देखने को मिली थी।